नमस्कार, Jugaadu Besty पर आज एक बहुत छोटे से जुगाड़ के साथ, पिछले कई दिनों से कोई शेयरिंग नहीं हो रही थी, कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे, तो आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपना सहयोग बनाए रखेंगे। और ये देखिए प्लास्टिक बॉटल्स के ढक्कन, अक्सर हम लोग क्या करते हैं ना, जब प्लास्टिक की बॉटल्स को इस्तेमाल करते हैं तो इनके ढक्कन हम लोग फेंक देते हैं, पर इन ढक्कन को हम लोग बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज पहली बार नहीं, इसके पहले भी कई बार मैंने इन ढक्कन को इस्तेमाल किया है। अगर आप सभी लोग वीडियोस देखते होंगे तो आप सभी लोगों को पता होगा, मैं भी इस्तेमाल करके भूल जाती हूँ कि किस वीडियो में मैंने इस्तेमाल किया था। हाँ, अभी फ़िलहाल जो मुझे याद आ रहा है, इसके जस्ट पहले जो मैंने शेयरिंग करी थी उसमें भी इन ढक्कन को मैंने इस्तेमाल किया था। ये देखिए, ये वीडियो में देखिए इन ढक्कन के इस्तेमाल हुआ है। वीडियो बहुत काम का आप सभी के लिए, तो नहीं देखा है तो देखिएगा ज़रूर। और आज फिर से एक छोटा सा एक और जुगाड़, ये देखिए आप अपने इन प्लास्टिक के ढक्कन को इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ इस तरह से भी। देखिए ये बैम्बू रैक है मेरी, अब इसके चारों पायों पे मैंने ये लगा दी अपने ढक्कन। अब इन ढक्कन लगाने का फ़ायदा क्या है, देखिए देखिए ये मूवेबल हमारा बन जाएगा रैक। जब आप ये ढक्कन लगा के अपनी ये रैक को इधर उधर शिफ्ट करेंगे ना, मान लीजिए इस रैक को आपको धूप में रखना है तो बहुत आसानी से ये रैक आपकी खिसकेगी आपके फ्लोर पे। आप करके देखिएगा, आप बिना ढक्कन के आप सिंपली इस तरह से रैक घसीटिए, उसमें अंतर देखिए, और ये ढक्कन लगा के अपनी रैक को इधर उधर मूव करिए, दोनों में बखूबी अंतर आपको नज़र आ जाएगा। बहुत आसान हो जाएगा आपको इसको मूव करना। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी इतना सीमेंट घोल के इन ढक्कन को अपना परमानेंटली इसमें फिक्स कर सकते हैं। अभी मुझे जैसे कि मैंने बताया कुछ हेल्थ इशूज है, बहुत ज़्यादा अभी मैं नहीं करके दिखा पा रही हूँ, पर आप इसको कर सकते हैं, सीमेंट डाल के फिक्स कर सकते हैं। और देखिए इस तरह की आपकी अगर, अ, कुछ लोहे की रैक्स हैं तो उनके लिए तो बहुत काम का। नीचे जब आप ये लगा देंगे तो लोहे का रैक जंग नहीं खाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कुछ छोटी सी शेयरिंग आप सभी के काम की होगी। तो करिएगा, ढक्कन को इस्तेमाल करिए, प्लास्टिक को बचाइए, पर्यावरण को बचाइए। जाते जाते लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए बाकी के सभी अपने लोगों को। जल्दी हाजिर होती हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए I hope कि आप लोग अपना विश्वास बनाए रखेंगे।